हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसी यूज़फुल ऐप लेके आ गया हूँ जिसका यूज़ करके आप अपने किसी भी PDF को convert कर पाओगे। इसमें बहुत सारे फॉर्मेट्स अवेलेबल है, जैसे PDF to Word आप convert कर सकते हो, PDF to Excel, PDF to PowerPoint का ऑप्शन अवेलेबल है एंड PDF to Image भी, भी आप convert कर सकते हो। Then दोस्तों यहाँ पे जितने भी editable formats हैं जैसे कि HTML, XML, PDF to text and PDF to PDF, यहाँ पे आप इजीली तरीके से convert कर सकते हो और ये एकदम यहाँ पे फ्री में अवेलेबल है। साथ ही में दोस्तों जो password-protected PDF होता है उसे भी आप editable फॉर्मेट में यहाँ पे convert कर पाओगे। इसका एक यूनिक फीचर भी यहाँ पे आपको मिलता है, convert scan PDF to editable formats. Means अगर आपके पास स्कैन PDF भी रखी है तो भी आप इसी editable फॉर्मेट में convert कर सकते हो और यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। मीन्स Text वगैरह सभी यहाँ पे सेम ही रहेंगे। इसका लाइव प्रूफ भी मैं आपको इसी वीडियो में देने वाला हूँ। Then दोस्तों यहाँ पे ये जो ऐप है ये सभी डिवाइस के लिए अवेलेबल है, चाहे आपके पास Windows हो, मैक हो, आईपैड हो या फिर एंड्रॉयड। लिंक मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रहा हूँ। जैसे आप उसे टैप करोगे आप रिडायरेक्ट हो जाओगे। फ्री डाउनलोड के टैब में आपको यहाँ पे टैप कर देना है एंड विद इन ए सेकेंड जो ये ऐप है आपके पीसी में इंस्टॉल हो जाएगी। इसे आपको यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद इसका यूज़र इंटरफेस आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। काफ़ी सिंपल यहाँ पे यूज़र इंटरफेस है। यहाँ पे लेफ्ट साइड में आप देख सकते हो सारे फॉर्मेट्स अवेलेबल है। Then यहाँ पे आप किसी भी फॉर्मेट में PDF को convert कर सकते हो और बहुत ही आसानी से convert हो सकता है। यहाँ पे आप देख सकते हो ऐड फाइल का ऑप्शन है। सबसे पहले दोस्तों एक PDF फाइल यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे एंड इसे मैं यहाँ पे आपको Word में convert करके दिखाऊंगा। यहाँ पे PDF फाइल को मैंने सिलेक्ट कर लिया है। Then यहाँ पे आप देख सकते हो PDF फाइल जो भी आप सिलेक्ट करते हो ऊपर की टॉप में आपको दिखाई देगी एंड यहाँ पे फॉर्मेट आपको सिलेक्ट करना है, फ्लोइंग को ही यहाँ पे एज it is रखे रहना है एंड गो के टैब पे यहाँ पे आपको टैप कर देना है। Then यहाँ पे आपको कोई भी फोल्डर सिलेक्ट करना है इस फाइल को सोर्स के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हो कितनी तेज़ी से ये जो फाइल है convert हो रही है एंड यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली कुछ ही सेकंड यहाँ पे लगने वाले हैं। Then यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो फाइल है PDF फाइल यहाँ पे Word में convert हो चुकी है। Word में मैं इसे ओपन करके दिखा रहा हूँ एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो PDF फाइल थी जिसे हम एडिट नहीं कर पा रहे थे, ये काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे मैं इसे एडिट कर सकता हूँ। Then यहाँ पे इसकी फ़ोटोज़ वगैरह जो है एज it is ही है, फॉन्ट भी यहाँ पे एज it is ही है, कोई भी यहाँ पे चेंजेस नहीं मिल रहा है। जनरली जो हम सॉफ्टवेयर के थ्रू convert करते हैं तो यहाँ पे फ़ॉन्ट चेंज हो जाते हैं, फ़ोटोज़ वगैरह जो है इसके साइज़ वगैरह चेंज हो जाते हैं, अनबैलेंस हो जाती है। बट यहाँ पे आप देख सकते हो as it is same to same वैसा क्या वैसा ही है एंड यहाँ पे आप ईजिली इसे यहाँ पे जो है एडिट कर सकते हो। Word के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं PowerPoint में भी आपको PDF फाइल को convert करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे सिंपली वही प्रोसेस करनी है, एड फाइल पे जाना है, आपको कोई भी PDF फाइल यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है। Then PowerPoint पे यहाँ पे आपको टैप कर देना है। Then यहाँ पे आपको गो के ऑप्शन पे टैप कर देना है, फोल्डर सेलेक्ट करना है एंड इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो कितनी तेज़ी से यहाँ पे जो PDF फाइल है हमारी पीपीटी फाइल यानी PowerPoint में convert हो जाती है। मैं यहाँ पे इसे PowerPoint में आपको ओपन करके दिखा देता हूँ ताकि आपको यहाँ पे पता चल जाए कि यहाँ पे आप देख सकते हो कोई भी यहाँ पे चेंजेस नहीं हुआ है, फॉन्ट, पिक्चर्स सब as it is same to same ही है एंड यहाँ पे ईजिली तरीके से आप इसे एडिट कर सकते हो, कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं जाने वाली है। इसके बाद दोस्तों मैंने आपको बताया था कि किसी भी password-protected PDF को यहाँ पे हम editable फॉर्मेट में convert कर सकते हैं। तो भाई यहाँ पे मैं एक password-protected PDF चूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो जैसे ही मैंने password-protected PDF चूज़ किया ये लॉक थी, लेकिन यहाँ पे जैसे ही मैंने चूज़ किया ये अनलॉक ऑटोमेटिकली हो चुकी है। अब मैं इसे Word, Excel, PowerPoint में convert कर सकता हूँ। फिलहाल दोस्तों मैं इसे Word में convert करके दिखाता हूँ। प्रोसेस हमारी सेम ही रहेगी, गो के बटन पे टैप करना है, यहाँ पे सिलेक्ट फोल्डर करना है। देन यहाँ पे आप देख सकते हो कितनी स्पीड से ये जो है Text convert कर रहा है। मीन्स थोड़े ही देर में आप देख सकते हो कि यहाँ पे PDF जो है Word में convert हो चुकी है। अब दोस्तों यहाँ पे सिंपली मैं इसे ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो ये PDF फाइल थी, वो भी password-protected, लेकिन ये यहाँ पे Word में convert हो चुकी है। इवन दोस्तों जो Text है यहाँ पे सेम ही आपको मिलेंगे, कोई भी फॉन्ट वगैरह में यहाँ पे चेंजेस नहीं है। देन यहाँ पे अगर आप एडिट करना चाहते हो तो एडिट कर सकते हो, फोटो वगैरह को भी यहाँ पे आप चेंजेस कर सकते हो। तो इस तरह से password-protected PDF को भी अपने हिसाब से यहाँ पे जो है आप चेंज कर सकते हो, एडिट कर सकते हो। इसके बाद इस सॉफ्टवेयर का यूनिक फीचर जो मैंने आपको बताया था, किसी भी स्कैन PDF को आप यहाँ पे convert कर सकते हो। तो स्कैन PDF यहाँ पे मैं सिलेक्ट करता हूँ, देन इसको ओपन करके आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो Word में मैं इसे convert करने वाला हूँ। थ्री डॉट पे आपको टैप करना है, OCR सेटिंग जो है इसे ऑन कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारी जो लैंग्वेज है उसका सपोर्ट यहाँ पे आपको मिल जाता है। मैं इंग्लिश लैंग्वेज ही यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे आपको ऑल पेजेस या फिर किसी ऑड इवन पेजेस को आपको सिलेक्ट करना है, वहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो। थर्टी वन पेजेस का ये PDF है, आपको गो के बटन पे टैप करना है, देन यहाँ पे फोल्डर सिलेक्ट करना है। सेम टू सेम वही प्रोसेस रहेगी पहली वाली। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कितनी तेज़ी से यहाँ पे स्कैन PDF जो कि काफ़ी ज़्यादा मुश्किल रहती है उसे एडिट करना, कुछ सॉफ्टवेयर जो है वो अच्छे से एडिट नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे हमें आउटपुट मिल चुका है। मैं इसे यहाँ पे स्कैन PDF को ओपन करके दिखा देता हूँ। देख सकते हो ये Word में convert हो चुका है। किसी भी बुक या फिर किसी भी फ़ोटोज़ को आपको इमेज अगर आप ले रहे हो तो भी वो स्कैन PDF को यहाँ पे आप डायरेक्टली जो है PDF को यहाँ पे Word या फिर कोई भी फॉर्मेट, Excel फॉर्मेट या पीपीटी में convert कर सकते हो। आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे एडिट हो रहा है, आप इसे सेव भी यहाँ पे कर सकते हो। काफ़ी यूज़फुल सॉफ्टवेयर दोस्तों, सेवन डेज़ फ्री ट्रायल आपको मिल जाता है। अगर उसके बाद भी आपको इसे यूज़ करना है डेली लाइफ में तो आप देख सकते हो इसकी यहाँ पे प्राइसिंग लिखी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मैंने इसकी लिंक भी मेंशन कर दी है, यहाँ से आप इससे परमानेंटली परचेस कर सकते हो। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर कोई डाउट या क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बोलते रहिए, वंदे मातरम।